lnct के हॉस्टल की मेस में खाने में निकली छिपकली। प्रबंधन ने वेंडर को किया सस्पेंड, छात्रों ने परिसर में किया हंगामा। lnct के गर्ल्स हॉस्टल की मेस में दाल में छिपकली निकलने का मामला सामने आया है, जिसको लेकर छात्राओं ने कॉलेज कैंपस में जमकर हंगामा भी किया। बताया जा रहा है कि पिछले दो दिनों में ऐसा दो बार हुआ है जब खाने में छिपकली या इल्ली निकली है। इसको लेकर छात्राओं ने कॉलेज परिसर में जमकर हंगामा भी किया। दूसरी तरफ छात्राओं ने इस संबंध में कॉलेज के रजिस्ट्रार से भी मामले की शिकायत की है। ऐसा बताया जा रहा है कि प्रबंधन ने खाने बनाने वाली एजेंसी को सस्पेंड भी किया है। पहले दिन इल्ली तो अगले दिन छिपकली निकली खाने में। छात्राओं की माने तो 22 मई को जब वह खाना खाने पहुंची तो एक छात्रा की दाल में छिपकली दिखाई दी, जिसके बाद वहां मौजूद सभी छात्राओं ने इसका विरोध किया। इस दौरान वहां करीब 80 से अधिक छात्राएं ऐसी थी जिन्होंने यह दाल खाई थी। lnct university के गर्ल्स हॉस्टल नंबर एक की इन छात्राओं ने इसकी शिकायत की। वहीं 23 मई को खाने में इल्ली नजर आई। छात्राओं की माने तो उस दिन यहाँ भिंडी बनी थी जिसमें इल्ली नजर आई। छात्राओं ने बताया कि 23 मई को हमें खाने के लिए बॉयज हॉस्टल की मेस में भेजा गया था, जहां पर यह घटना हुई। 23 की रात 12 बजे मिला डिनर। छात्राओं की माने तो यहाँ पर 23 मई की रात को देर से खाना दिया गया, क्योंकि दिन भर से इस मामले को लेकर कई तरह की चर्चाएं चल रही थी। कैंपस में हेल्थ ऑफिसर भी आए थे। हालांकि प्रबंधन द्वारा हमें धमकाया भी गया है। उन्होंने हमारे रिजल्ट को खराब करने की बात भी कही है। उन्होंने हमारे रिजल्ट को खराब करने की बात भी कही है। ऐसा पहली बार नहीं है कि खाने में इस तरह की इल्ली निकली है। इससे पहले भी छिपकली, इल्ली आदि खाने में कई बार निकली है। इसके अलावा 24 को मेस में खाना भी नहीं बना था। बहुत ज़्यादा बातचीत के बाद दो बजे हमें खाना दिया गया। प्रबंधन ने कहा छिपकली प्लेट में गिरी थी, ना कि खाने में। हमने वेंडर को 15 दिन के लिए सस्पेंड कर दिया है। हालांकि हमने 21 को प्रेस कंट्रोल करवाया था। अब हम फिर इसे करवाएंगे ताकि इस तरह की कोई घटना दोबारा नहीं हो।